बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to Satwat and Talha channel. आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं झटपट बन जाने वाले चनों की recipe. अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आज जो मैं recipe आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये बहुत ही जल्दी बन जाएंगे। चने बनाने के लिए सबसे पहले लेनी है आपने कढ़ाई, उसमें डालना है हाफ कप ऑयल। आप कम भी रख सकते हैं ऑयल और ज़्यादा भी कर सकते हैं। फिर उसमें जाएगा one tablespoon ginger garlic paste. Flame आपकी लो होनी चाहिए और ऑयल बहुत तेज़ गर्म नहीं होना चाहिए। हल्की आंच पर एक से दो मिनट के लिए जिंजर गार्लिक पेस्ट को फ्राई करने के बाद डालना है आपने वन थर्ड टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर और वन टीस्पून नमक। ये टोटल मसाले हैं जो हमारे चनों में जाएंगे। इसके अलावा हम कोई और मसाला नहीं डालेंगे। इन मसालों को आपने एक से दो मिनट के लिए हल्की आंच पर, बिल्कुल हल्की आंच पर आपने फ्राई करना है। आपने इसका ध्यान बहुत ज़्यादा रखना है कि कहीं ऐसा ना हो कि मसाले जल जाएं। दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे एक टमाटर। आप दही भी डाल सकते हैं। अब मसालों और टमाटर को हम उस टाइम तक फ्राई करेंगे जब तक कि टमाटर नरम नहीं हो जाते। आप टमाटरों का छिलका उतार के भी डाल सकते हैं। टमाटर हमने थोड़ी सी ग्रेवी तैयार करने के लिए बनाए हैं। आप चाहें तो टमाटर या दही को स्किप भी कर सकते हैं। हमने अभी टमाटर छिलके समेत डाल दिए हैं, बाद में हम इसका छिलका निकाल देंगे। टमाटर हमारे गल चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे चने। आप चने घर में भी बॉयल कर सकते हैं और चनों का टिन भी डाल सकते हैं। हमने डाला है इसमें एक टिन जिसका वेट था 400 ग्राम। अब हम इन सबको आपस में अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। चनों को हम इन मसालों के साथ दो से चार मिनट के लिए पका लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी। ऑलमोस्ट वन कप पानी हमने लिया है। आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो आप पानी ज़्यादा कर सकते हैं और अगर आपको कम ग्रेवी चाहिए तो आप कम पानी भी डाल सकते हैं। इनको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर देंगे। अब हम चनों को ढक देंगे और पाँच से सात मिनट के लिए पका लेंगे।
पाँच मिनट हो चुके हैं और चनों को उबाल आ चुका है। अब दो से तीन टेबलस्पून चने हम ले लेंगे और उनको पीस लेंगे। इससे ग्रेवी गाढ़ी गाढ़ी हो जाएगी। ग्रेवी को गाढ़ा करने के लिए आलू भी बॉईल करके डाला जाता है और हम इस तरीके से भी आसानी से तैयार कर सकते हैं। चनों को मैश करने के बाद हम बाकी के चनों के साथ उनको मिक्स कर देंगे। ये देखें कितने बेहतरीन हमारे चने तैयार हो रहे हैं और उन्होंने ऑयल भी छोड़ दिया है। आप चाहें तो इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं, पूरियों के साथ या पराठों के साथ। अगर आपको शोरबे वाले चने पसंद हैं तो आप ऐसे रख सकते हैं, वरना आप कुछ देर और पका सकते हैं। इसके बाद डाल देंगे इसके अंदर हम चार से पाँच हरी मिर्चें और एक दो मिनट के लिए हरी मिर्चों के साथ चनों को पका लेंगे। आप इन चनों में उबले हुए अंडे भी डाल सकते हैं। ये चनों की बहुत ही आसान recipe है। ये बहुत ही फास्ट recipe है। अगर आपको फौरी तौर पे अर्जेंटली नाश्ता बनाना है या सहरी के लिए आपको चने चाहिए तो आप ये तैयार कर सकते हैं आराम से। अब आप इसके अंदर धनिया डाल सकते हैं, अदरक डाल सकते हैं और जैसे चाहे वैसे गार्निशिंग कर सकते हैं। हमारे चने खाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। अब हम आपको इसको प्लेट में डाल के दिखा देंगे। चनों के ऊपर हरा धनिया, हरी मिर्चें आप डाल सकते हैं गार्निशिंग के लिए। इसके बाद अब आप इसको खा लीजिए पूरियों के साथ या फिर पराठों के साथ। हमारी ये recipe आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और हमारी नई रेसिपीज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हमारी मुलाकात होगी अगली recipe में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।